कि दिजिटर इलेक्ट्रोनिक के आज के इस क्लास में हम लोग आज देखने जा रहे हैं मल्टिप्लेक्सर मल्टिप्लेक्सर को सॉटफर में हम लोग मॉक्स भी कहते हैं हम और फिर इसके बूलिन एक्स्रेशन के बारे में हम लोग देखेंगे लिए मल्टिप्लेक्सर में में से हम लोग एक के बारे में बात करेंगे मेसल में पहलिए one एफ मेसल सरकूत with मैसल के अने इनपोट पर ओड़ी वन आटपूट भंते ह incent एक ऐसा番रो करते हुए जिसमें बहुत सारे इंपोट्स होता है लेकिन आउटपट हमारा ओड़ी गड़ी मोगा इसले by applying control Inputs three– we can stir any input into output control input को apply करते हुए control signals को apply करते हुए input को入 Indigenous output में change कर सकतने है Thus सबस्सक्राइए भाज दाटрасیک्टर हमुथना it is also.." That means हमारे पास multiplexes में इन्पोल्क और से होंगे उन्पोल्स होंगे और आउल्पोट होगा एक समय में एक ही चीज को वो अलाव करेगा तो गेट थूदा आउट्पूट तो जैसे यह हमारा एक मुल्टिप्लेक्सर का सर्किट से जिसमें हमारा यह साइड में जो हम लेफ्ट साइड में देख रहे हैं यह हमारे एन इंपूट से इसलिए हम लोगों ने किया है इसको ल इंपूट जो है वो जो इंपूट को चर्था है आउट पूट के साथ कंट्रोल करने के लिए तो वो है हमारे यहां पर एन तो वन टू थी इस तरह से करते हुए इसको हम लोगो ने M, चुकि दोनों value same नहों, इसलिए हम लोगो ने यहापे M से denote किया है This is the simple block diagram of multiplexer So figure 1 illustrate the general idea, the circuit has N input signals, M control signals and 1 output signals M control signals can select at most 2 to the power M input signals, thus N should be less than equal to 2 to the power M, 2 to the power M से इसका value जो है कम होना चाहिए, यह basic condition है जो हमारे हमको याद रखना पड़ेगा जो हम लोगो बात में देखेंगे, डिसकस करेंगे अब आते है हमारा सबसे पहले 4 into 1 multiplexer logic circuits, यह logic circuits है multiplexers के लिए जहां पर 4 है, that means verifiers, जो input होंगे वो 4 होंगे और output जो होगा वो हमारा 1 होगा ठीक है, तो हमारे पास 4 input है, D0, D1, D2 and D3 ओके, सभी अलग-अलग circuits के साथ इसको joint किया गया है, अलग-अलग diagram के साथ और सब में एक AND gate यूज किया गया है, टोटल हमारे पास 4 AND gate है, 1, 2, 3, 4, ठीक है उसके बाद पहले वाले के साथ, अगर हम लोग देखे, दो input यहां पर output हमारा लग रहा है sorry, control signals जो है, हमारे 2 है, एक A है और एक B है, ठीक है तो A और B के लिए हम लोगों ने, चुकि 4 है, तो obviously 4 कहां से आएगा, 4 के लिए हमारा हो जाएगा 2 to the power 2, इसलिए हमारे पास control या select control जो के values हो गया है, तो इसलिए हम लोगों ने यहां पर A और B को use किया तो सबसे पहले A, A का अगर not gate यहां पर लगा दें, तो not gate में obviously यहां पर A बार जाएगा signal उसके बाद एक और not gate से signal यहां जा रहा है, A बार जा रहा है तो पहले वाले में end gate में हमारे पास जो जा रहा है, वो है A बार, B बार और D not दूसरे वाले में चुकि हमारा A और B का क्या-क्या combination हो सकता है, combination हो सकता है A बार, B बार, next combination AB, third combination A, B बार and last combination is AB उसी तरह से circuit को arrange किया गया है, तो पहले वाले में D not तो और D1, D2, D3 यह तो रहे गा ही, साथ में यह हमारे control signals है, जो अलग-अलग values के लिए हम यहां है और last में एक और gate है, जो सारे values को add करेगा, that means हमारा जो output होगा, यह चारों के add के बराबर होगा, हम लोग A और B के values से हम लोग D not, D1, D2, D3 को control कर सकते हैं, कैसे करेंगा अभी हम लोग देखेंगे तो अगर हम लोग apply करें, logic apply करें, तो पहला वाला में हमारा अगर हमारा A और B को 1-1 input signal apply करें, तो पहले वाले का हमारा जो है वो है A1, B1, D0, दूसरा है हमारा A, B, D1, उसी तरह से next है A, B bar, D2, third one is A, B, D3, so let A is equal to 1 and B is equal to 1, so A और B का complement हो जाएगा, 0 into 0, ठीक है, so A के लिए जगा पर हम लोग 0 लिखे, B के जगा 0 और D0 का value यहां पर output में हमारा आएगा, उसी तरह से, अगर A का value यहां पर A bar है, तो यह 0, यह 1, यह हो गया, D1, उस तरह से, 10, D2, 11, D3, this is 4 into 1 logic circuits, the circuit diagram of 4 into 1 multiplexer is shown in the figure 2 and it is true table is in figure 3, this is figure 3 and depending upon the control input A and B, one of the 4 input D2 to D3 is steered to the output Y, so let us write the logic equation of these circuits, clearly it is given a SOP form, that is, हम लोग जानते हैं, what is SOP, that is, SOP is the sum of product, that means product होगा, रोस product को हम लोग फिर, पहले तो product होगा and then product को हम लोग फिर add करेंगे, तो यहां पर भी हम लोग देख रहे हैं, product है and then इसको हम लोग एड कर रहे हैं, तो यह 3-3 variables का product है, तो हमारा output जो होगा, SOP representation, each and gate generating a product term and while finally, we are summing the or gate with the help of this diagram, okay, so, अगर a और a is equal to 0 हो और b is equal to 0 हो इस case में, तो अगर हम लोग पूट कर देए, a is equal to 0, तो देखें कैसे, अगर हम a के जगर पे 0 पूट करें, यह control हमारा है, b is equal to 0 पूट करें, तो यहां circuit से यह हो जाएगा हमारा 00, पिर d0, 0 का बार, 0 का बार, d0, 0 का बार, 0, 0 into 0 का बार, 0 into 0, d3, तो बाकी सभी में एक term 0 रह जारा, जिसके चलते, d1, d2, d3, cancel out हो जाएगा, सिर्फ हमारा यहां पे बचेगा, d0, तो in another way, अगर हम लोग a is equal to 00, अगर यहां पे substitute करें, that means first and gate is d0 is connected, remains active and equal to and equal to d0, यह d0 के बराबर होगा, मतलब अगर हम यह 00 apply करें, तो हमारे पास जो output होगा, वो d0 input से connected होगा, ठीक है, उसी तरह से all other and gates are inactive with output held at logic 0, thus multiplexer output y is same as d0 and d0 is equal to 0, y is equal to 0, if d0 is equal to 1 and y is equal to 1, similarly, अगर a, b is equal to 01 apply करें, तो हमारे पास जो output होगा, वो d1 के लिए आएगा, ठीक है, जैसे हम लोग यहां पे put कर ले रहे हैं, हमारे पास equation इसको example लेकर समाज़ लेते हैं, y is equal to a bar b bar d0 plus a bar b d1 plus a b bar d2 plus a b d3, अभी हम लोगों ने 00 apply किया था, अभी हम लोग यह apply कर रहे हैं, a b is equal to 01, तो हमारे पास क्या हो जाएगा, तो y is equal to हो जाएगा, 0 bar 1 bar d0 plus 0 bar 1 d1, फिर plus 0 1 bar d2 plus 0 1 d3, इसमें सब में इंटू का साइन है, multiplied है यह, तो यह हो जाएगा, 0 bar is equal to 1, 1 bar into 0 d0 plus यह हो जाएगा, 1 into 1 d1 plus 0 into 0 d2 plus 0 into 1 d3, तो देख रहे हैं, साखी बाकी यह फर्स टर्म, थर्ड टर्म, और सभी में 0 का टर्म हैती है, 0 हो जाएगे, हमारे पास आजाएगा d1, इसी तरह से बाकी आगे के लिए भी हम लोग fine कर सकते हैं इस तरह से, ठीक है, now if we want 5 into 1 multiplexer, there is no 5th combination possible with the 2 select lines, मतलब अगर हम 5 into 1 का बनाना चाहें, तो हमारे पास वो combination नहीं आपाया, ठूकि हम लोग जानते हैं, A, B और इस तरह से combination करेंगे, तो 5th combination हमारा possible नहीं है, हैंस, we need 3rd select line, इसके लिए हमको फिर क्या चाहिए, 3, 3rd line, with 3, we can select up to 2 to the power 3, that is 8 data inputs, commercial multiplexer ICs come in the integer powers, 2 by 2 into 1, मतलब काउं कौन से multiplexers हमारे पास available हैं, 2 into 1, 4 into 1, 8 into 1, 16 into 1, इस तरह से, मतलब 2 के powers में, 2 का power 1, 2 का power 2, 2 का power 3, 2 का power 4, इस तरह से multiplexer हमारे आते हैं, जो हम लोग ने formula भी देखा था, 2 to the power M का formula, जहां पर M जो है, वो controls line को select करता है, या उसको denote करता है, so multiplexer is the device which have 2 into 1 input lines, and single output lines, which control by and control signals, multiplexer का diagram कुछ इस तरह से हम लोग denote करते हैं, यह हमारा 2 into 1 का mux है, जिसमें एक select line है, उसी तरह से यह 4 into 1 का multiplex है, जिसमें 4 input है, एक output है, और 2 select lines है, 8 into 1 के लिए हमारा 2 to the power 3, that means हमारे पास control lines 3 होंगे, और inputs होंगे हमारे 8, और हमारा output होगा 1, उसी तरह से N into 1 के लिए N होंगे, हमारे input lines और N जो होंगे, वो होंगे हमारे control lines, यह N into 1 का multiplex है, output तो obviously हर cases में हमारा 1 होगा, अब आते हैं इसका diagram लिए, मतलब boolean expression लिए, तो 2 into 1 mux अगर है, तो input हमारा 2 है, D0 and D1, output A, control line A, तो अगर हम A का value 0 put करेंगे, इस equation से, जूकि हमारा equation हम लोग जानते हैं, Y is equal to SOP form है, A bar, D1 एक बार में, दूसरी बार में होगा, A D1, जैसे हम लोग के, A और B के लिए किया था, जैसे कि यहाँ पे, तो अगर हम A is equal to 0 put करेंगे, तो 0 का बार हो जाएगा, 1 into D1 plus 0, that means, इस case में हमारा आएगा D1, जब 1 put करेंगे, तो, sorry, 0 जब put करेंगे, तो हमारे पास आएगा, इस case से, A bar, D1 नॉट, और जब 1 put करेंगे, तो A D1 हमारे पास आएगा, ठीक है, इस तरह से बाकी values को, हम लोग फाइन कर सकते हैं, इसका हमारा डाइग्राम हो जाएगा, दो Nand gate, और एक Or gate, ठीक है, 2 N gates and 1 Or gate, and output is Y is equal to, D0 A bar plus D1 A, उस तरह से 4 into 1 mux के लिए, हम लोग 4 input लेंगे, और 2 input control signals लेंगे, इसको तब हम लोग देख चुके हैं, A और B के लिए, अलग-अलग combination, A bar B bar, A B, A bar B, A B bar, A B, तो यहां पर 00, D1, D0 आएगा, 01 put करेंगे, तो D1 आएगा, 10 put करेंगे, तो D2 आएगा, और 1 put करेंगे, D3 और यह इसका logical diagram है, बूलियन गर जेपरा के लिए, तो इसका SOP फॉर्म हो जाएगा, A B bar, A bar B bar D0, प्लस A bar B D1, प्लस A B bar D2, प्लस A B D3, उस ऐसे 8 into 1 max अगर होगा, तो 8 into max के लिए, हमारे पास 8 signals होगे, और 8 signals के साथ, हमारे पास 3 inputs होगे, control signals के, और 8 into 1 max है, output हमारा एक ही होगा, इसका combination को इस तरह सामलों लिख सकते हैं, अगर हमारा सबसे पहले A, B, C है, तो A bar B bar C bar, साथ में D0, फिर हम लोग स्टार्ट करेंगे, A bar B bar C D1, प्लस A bar B C bar D2, प्लस A bar B C D3, उसके बाद हमारा A, B bar C bar D4, प्लस A, B bar C D5, प्लस A, B C, D7, इस तरह से हम लोग combination find कर सकते हैं, 8 into 1 mux के लिए, ठीक है, और फिर mux के बाद हमारे पास कुछ problems भी है, इसको हम लोग देखेंगे, तो सबसे पहले देखने की universal logic circuits क्या है, तो multiplexer sometimes is called the universal logic circuits, because it has 2 to the power n to 1 multiplexer, can be made or used as a design solution for any n variable truth-preval, this we have been seen for the realization of 4 variable truth-preval by 16 to 1 multiplexer in below, जैसे 16 to 1 का है तो इस तरह से हम लोग find कर सकते हैं, जैसे यहाँ पर 3 है, तो 000, 001, 010, 011, 100, 101, 110, 11, 7 तक के लिए हमारे इतना आएगा, तो d is equal to 0 put करेंगे, तो हमारे पास ये values आएगे, d is equal to 1 put करेंगे, तो हमारे पास ये values आएगे, and y is equal to हो जाएगा, d bar, 01, 01, 11, d, so 8 into 1 मलक्स data inputs के लिए, d 0 का value हो जाएगा, d bar, d 1 का value हो जाएगा, 1, d 2 का value हो जाएगा, 1, d 3 का value हो जाएगा, 0, d 4 का value हो जाएगा, 1, d 5 का value 1, d 6 का value 1, and d 7 का value हो जाएगा, दी जो हमारे इस डियाग्राम से आया है ठीक है कि सिंपल सा डियाग्राम में बहुत साइजी है हम लोग इसको देखते भी आ रहे हैं बहुत अच्छी तरह से नेक्स्ट हमारा है कि आवी सोह वाव थार्ट थेडल के रियलाईज रूसिंग राटे इस दाइट इंट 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 इन फिगर वन the first three rows mapped and truth table in the different way similar to the procedure we adopt in the interred variable map we write all the combination of three select inputs in the first row along the different columns हम लोगने सभी को लिख दिया different columns में यह हम लोगने first step में इसको लिखा क्या-क्या combination हो सकता है तीनों variables के लिए तो यह हमारा यह लहीं कहता है we write all the combination of three inputs in the first row along the different columns now corresponding to each value fourth variable d to table output y is written in the second and third row second and third row में d के output को हम लोगने लिखेंगे क्या-क्या आ सकता है ठीक है अगर d is equal to 0 put करेंगे तो क्या आएगा d is equal to 1 put करेंगे तो क्या आएगा यह तो हमारे इसी से आ रहा है ठीक है हम लोग अगर d0, d1, d2, d3 को सभी जग अगर d use करें तो ठीक है तो यह हम लोगोंने output लिखा now fourth row writes y as a function of d y के हम लोग किसके function हम लिखेंगे d के function में तो d' कहने का मतलब है कि d' is the d bar का value तो यहां पर अगर हम d का value 1 लिख रहे हैं तो obviously d bar is equal to 0 होगा तो इसलिए हम लोग ने यहां पर d' लिखा है फिर यह 1 है यह 1 है फिर यह 0 है फिर यह 1 है 1 है 1 है 1 है और लास्ट में हमारा यह d ठीक है तो copying y value obtained in the various row this is because of each select variable combination is the multiplexer transfer a particular input to the output and 8 into 1 multiplexer abc is equal to 00 select d0 abc is equal to 001 select d1 and so on the corresponding circuit shown in the figure 2 hence we can choose any of the four variable of truth table to feed as in figure 1 that's why this is called the universal circuit okay now कुछ problems है इसके सिजएट तो यह हम लोग next class में discuss करेंगे आज के class में हम लोगोने सिर्फ multiplexes क्या है इसको हम लोगों details में देखा इसके कुछ examples कलके class में देखेंगे आपके problems को discuss करेंगा problem discuss करने के बाद फिर हम लोग लोग लोगों ने जैसे n से 1 को use किया मतलब here n हमारे inputs हैं और एक output है तो just इसका opposite भी हो सकता है कि अगर हमारे पास one input हो और n output हो उस condition को हम लोग कहते हैं d-mug या d-multiplexer तो इसको हम लोग next class में देखेंगे